अस्सलाम वालेकुम क्लास 9th स्टूडेंट्स। आज हमारे पास जो नया टॉपिक है वो है कंस्ट्रक्शन 10.5। इसमें हमें एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है जिसकी हमें टू बेस एंगल्स पता है और एक पेरीमीटर दिया हुआ है। <coughs> सॉरी, चलो हम लेते हैं एक ट्रायंगल ए बी सी है जिसकी हमें एंगल बी और एंगल सी मालूम है ऑलरेडी, और A B plus B C plus C हमें पता है perimeter. To simplify this condition मैंने आपके लिए एग्जांपल फर्स्ट आप टेक्स्ट बुक ली है। टेक्स्ट बुक में हमें पेज नंबर 212 पर है। इसमें एक एग्जांपल है जिसका एंगल बी है 60, एंगल सी है 45 और A, A B plus B C plus C हमारे पास 11 सेंटीमीटर यानी पेरीमीटर। तो हम क्या करेंगे, <clears throat> एक स्केल लेंगे, स्केल की मदद से हमने एक 11 सेंटीमीटर लाइन डालेंगे पहले जो हमें पेरीमीटर दिया हुआ है, ठीक। उसके बाद हम कंपास लेंगे और यहाँ पे हम ड्रा करेंगे कंपास की मदद से 60 जो मैंने पहले ही किया हुआ है, यहाँ पे कट करेंगे और यहाँ पे 45 डिग्री पहले 90 बनाकर फिर उसको बाइसेक्ट करके 45 डिग्री बनाएंगे। तो इसके बाद जब हमने 60 डिग्री और 45 डिग्रीज हमने दोनों बनाए हैं, इन दो एंगल्स को हम बाइसेक्ट करेंगे जो मैंने पहले ही किए हुए हैं। बाइसेक्ट हम ऐसे करते हैं, हाँ, मोर देन हाफ लेते हैं इस आर्क का, यहाँ से भी लेते हैं तो बाइसेक्ट हो जाता है। और जहाँ पे मीट करेंगे उसको हम डिनोट करेंगे ए। ए यहाँ तक तो बिल्कुल समझ आया होगा आपको। इसी तरह इसको ये जो है एम क्यू पी, ये एंगल बी 45 मैंने डाला है, इसको भी बाइसेक्ट, जहाँ पे ये बाइसेक्टर्स मिलेंगे A Q and A P, तो इसको हम यहाँ पे हमने डिनोट किया है ए। अब क्या करना है, ये जो लाइन है ये वाली ए पी और ए क्यू, इसको हम बाइसेक्ट करेंगे, ठीक। बाइसेक्ट कैसे करते हैं, मोर देन हाफ लेंगे यहाँ से, यहाँ से मोर देन हाफ लेंगे, फिर, अ, चलो यहाँ पे ऐसे कट करेंगे, नीचे भी क-, हम आर्क डालेंगे। इसी तरह यहाँ से लेंगे, ये तो आपने पहले ही 9th क्लास में भी सीखा है, ठीक। तो यहाँ पे जहाँ पे मीट करेंगे तो ये दो पॉइंट्स हमें मिल गए यहाँ पे, तो ये हम ज्वाइन करेंगे तो हमारा बाइसेक्टर ऐसे पड़ता है। यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं आप इसका। इसी तरह हम दूसरा बाइसेक्टर भी डालेंगे इस लाइन को, किसको, ए क्यू, ये जो ए क्यू है इसको यहाँ पे हम बाइसेक्ट करेंगे, यहाँ पे जो मैं कर दूंगा आपके लिए। देखो मैंने वो डाले हैं पहले ही, मैंने डी ई डाला इसका बाइसेक्टर ए पी का, और मैंने एफ, एफ जी मैंने डाला है और एक बाइसेक्टर किस लाइन पर, ए क्यू। ये जो बाइसेक्टर है ये मेन लाइन जो हमारे पी क्यू है वो यहाँ पे सी पे कट करता है, ये बी पे, तो हम ए बी को ज्वाइन करेंगे इस तरह। फिर इसको भी ज्वाइन करेंगे। तो हमारे पास आता है ए और ये बी वाला सी, यानी ये वाला ट्रायंगल हमारे पास आता है। तो ये रिक्वायर्ड ट्रायंगल है। ओके, सिंपल है। तो क्या करेंगे, फिर से मैं रिपीट करता हूँ जल्दी जल्दी, आप भी गौर कीजिए। पहले हम लाइन डालेंगे पी क्यू जो पेरीमीटर दिया होगा 11 सेंटीमीटर, फिर पी पे हम डालेंगे एंगल जो दिया होगा एक, दूसरा क्यू पे डालेंगे। फिर जब हमने ये एंगल्स डाले उनको बाइसेक्ट करेंगे और जहाँ पे वो बाइसेक्टर्स मीट करेंगे उसको हम ए नाम रखेंगे। फिर जो ये बाइसेक्टर्स है P A and Q A, इनको हम बाइसेक्ट करेंगे, जहाँ पे ये पी क्यू को कट करेंगे वहाँ पे हम पहले यहाँ पे बी डिनोट करेंगे और ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इस पर ये जो एफ जी काटता है पी क्यू को उसको सी हम, तो हमारे पास जो रिक्वायर्ड एंगल है वो होगा ए बी सी। इस तरह हम ये कंस्ट्रक्शन करते हैं। अब हमने जस्टिफाई करना, जस्टिफिकेशन इसकी ये है कि जब हमने इसको ये बाइसेक्टर डाला तो ये साइड बराबर इसके, ये इसके, तो ये कॉमन है तो ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हुए, तो पी बी बराबर होगा पी ए के। ये हमने पहले ही समझाया आपको। इसी तरह ये साइड होगा बराबर इसके, क्योंकि ये जो ट्रायंगल है इसको ये बाइसेक्ट करता है तो ये 90, ये साइड बराबर इसके और ये कॉमन है दोनों में, तो बाई एस ए एस ये भी कंग्रेंट हुए, तो ये साइड बराबर इसके। तो हम देखेंगे जो पी क्यू है, पी क्यू हमारी है P B plus B C plus C Q, P B plus B C plus C Q. लेकिन हमने जो पहले प्रूव किया पी बी किसके बराबर ए बी, तो पी बी के बदले लिखेंगे हम ए बी, बी सी तो सेम है ये ही, तो बी सी रखेंगे। सी क्यू अब हमारे पास सी क्यू के बदले हम लिखेंगे सी ए, तो हमारे पास आता है ये जो रिक्वायर्ड कंडीशन, ये जो 11 सेंटीमीटर दिया था, तो हमने ट्रायंगल का पेरीमीटर भी निकाला, वो क्या है 11 सेंटीमीटर। इसी तरह ही कंस्ट्रक्शन करते हैं हम, बिल्कुल इजी है, आप घर पे ट्राई कीजिएगा। सारे क्वेश्चन एक्सरसाइज 10.2 उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, खूब प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर कहीं पे कन्फ्यूजन या कोई डिफ़िकल्टी आएगी तो प्लीज़ मुझे कॉल कीजिए, मैं आपको उस वहाँ पे गाइड करूँगा। Thank you, this is all from this constructions. अब हम नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ने वाले हैं वो है polynomials. Be ready for that.